वीरेंद्र सिंह जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। भाई वीरेंद्र जी, आज मैंने देखा खबर में कि सतीश चंद्र मिश्रा जी अब ब्राह्मण सम्मेलन लेकर निकल रहे हैं, UTTAR PRADESH की सभी जिलों का दौरा करने जा रहे हैं और फिर से वो सोशल इंजीनियरिंग लाने की कोशिश हो रही है। समाजवादी पार्टी भी ब्राह्मणों को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रही है। तो अचानक से ये पंडित जी लोगों की इज्जत इतनी क्यों बढ़ गई? अभी तक तो कोई इनको चिमटे से नहीं छू रहा था।
बिल्कुल, देखिए, ब्राह्मण समाज का महत्व तो राजनीति में काफ़ी रहा है हमेशा से, लेकिन आज जितने लोग सुन रहे हैं और जो पैनल में बैठे हुए जान लें कि UTTAR PRADESH का 70 से 80 फीसदी ब्राह्मण BJP के ही साथ है और चाहे जितना समस्या झेले, अपमान झेले, लेकिन वो BJP का ही झंडा उठाएगा। तो ये तो बहुत सामान्य सी बात है। अब कोई अन्य दल पंडित जी लोगों पर भरोसा करे कि हमें वोट मिल जाएगा, तो ये तो देखिए, ये तो वो है कि कल को अखिलेश यादव की सरकार बन जाएगी तो ये चिल्लाने लगेंगे कि हमने अखिलेश यादव की सरकार बनवा दी। तो किसी दलों को ब्राह्मणों पे भरोसा करने की बहुत जरूरत है नहीं, क्योंकि ये आज भी BJP के साथ हैं बड़ी संख्या में, जो ये सच्चाई है। अब सरकार दूसरे बनेगी तो वहां ले चले जाएंगे वाह वाही लेने।
हम्म।
दूसरी बात, सतीश चंद्र मिश्रा ब्राह्मण सम्मेलन करने निकले हैं, ठीक है, उनकी एक बार सरकार रही, सोशल इंजीनियरिंग से उनकी सरकार आई, लेकिन वो सरकार तब आई जब उन्होंने त्यागा कि तिलक तराजू और तलवार इनको मारो, तो ये त्यागने के बाद वो सरकार आई और तब वो और जातियों का उसमें महत्व बढ़ा। ये जरूर है कि मायावती के समय में सबसे ज़्यादा ब्राह्मण विधायक जीते थे, करीब छाछठ के करीब विधायक थे मायावती के समय में। अब वो प्रत्येक विधानसभा में सम्मेलन करेंगे। वो देखिए, हर चीज़ का एक वक्त होता है, पता नहीं कितनी ऊर्जा आएगी, कितने लोग एकजुट होंगे, क्योंकि उन्होंने अतीत देखा है। मायावती के लिए सड़कें धोई जाती थी UTTAR PRADESH में, लोगों ने देखा है, और मुख्यमंत्री बनने के बाद ब्राह्मण उनसे मिल नहीं पाते थे, ये भी लोग जानते हैं। तो कैसे मायावती को ब्राह्मण वोट देंगे? अगर वोट देना है तो भाजपा से जो लोग नाराज हैं वो साइकिल को वोट देंगे, वो अखिलेश यादव को वोट देंगे। उनके यहाँ भी अभिषेक मिश्रा, मनोज पांडे और संतोष पांडे, सब परशुराम चेतना चल रही है तमाम।
हम्म।
और अभी एक देखिए ब्राह्मण चेतना थी, वो मूर्छित हो गई शाहजहांपुर वाले की, वो पड़े हैं, तीर कमान उन्होंने धर दिया।
हम्म।
तो ब्राह्मणों के लिए देखिए समाज में हमेशा से रहा है कि जरूरी नहीं है।
वर्तमान सरकार के लिए ब्राह्मणों में क्या, समाज में क्या मैसेज है, आप क्या सुनते हैं और क्या पाते हैं?
देखिए, समस्याएं तो हैं, अधिकारी मौज कर रहे हैं, एक दो मंत्री मौज कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा पूरे समाज को कोई बहुत फायदा होता नहीं दिख रहा है। और इस सरकार में वैसे भी हर चीज़ पे इतनी बंदिश है कि कोई चाह कर ना तो अपनों के लिए कर सकता है ना समाज के लिए कर सकता है। विधानसभा अध्यक्ष बन गए, उनके बेटे को प्रमुखी का टिकट मिल गया, उसके बाद से तो वो दैनिक जागरण और अमर उजाला में लेख लिखते रहेंगे समाज के लिए। इसके अलावा आप कौन से एक्टिव पार्टिसिपेशन, चलिए उनके पद की एक गरिमा है, लेकिन ब्रजेश पाठक को अगर छोड़ दिया जाए तो UTTAR PRADESH में ब्राह्मणों के पास आज कोई ऐसा मंत्री नहीं, नेता नहीं है जो उनकी एक आवाज़ पर टेलीफोन अफसर को लगा दे या उनके यहाँ दौड़ा चला जाए या उनकी बात सुन ले। तो और अच्छा, उनके पास भी जनता अपने समाज के लिए करने को बहुत कुछ है नहीं। अब BJP इतनी बड़ी पार्टी है, समुद्र है कि जो जाता है उसको डुबो दिया जाता है, तो कौन कर पाएगा?
हम्म।
दिनेश शर्मा है तो जैसे 10 साल वो मेयर रहे, वैसे वो 5 साल से डिप्टी सीएम है कि ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर, तो उनका तो भाई उनसे आप क्या उम्मीद कर सकते हैं?
जी।
जिन अफसरों को ब्राह्मणों के नाम पर पोस्टिंग दी गई, उन्होंने अपना काम उल्लू सीधा कर लिया हो, लेकिन अपने समाज का कोई भला नहीं किया। और अफसर को किसी एक समाज के लिए काम करना भी नहीं चाहिए और जात के आधार पर उसको पोस्टिंग देना भी नहीं चाहिए।
अब आप ये बताओ कि ये जो मिश्रा जी निकल रहे हैं, सतीश चंद्र मिश्रा जी, कुछ लाभ होगा या फिर ये सिर्फ चुनावी शगुफा है?
अपने यहाँ कहा जाता है कि हर पेड़ जरूरी नहीं कि फल दे, कुछ पेड़ ऐसे भी होते हैं जो छाया ही दे देते हैं। तो ब्राह्मण जो है हमारे समाज का एक ऐसा ही चरित्र है। सतीश जी निकल रहे हैं, उनको फल ना मिले हो सकता है, लेकिन लोग हाथों हाथ लेंगे, लड्डू पेड़ा फूल माला खिला देंगे, तो ये वोट तो मिलना तो मुश्किल है।
जी।
देखिए, कहा जाता है कि
थोड़ा वक्त का भाव है वीरेंद्र जी आज।
ब्राह्मण का आना और बसंत का आना एक सा कहा गया है। अपने यहाँ कहा गया है क्योंकि जब बसंत आता है तो प्रकृति सुधर जाती है और ब्राह्मण आता है तो संस्कृति सुधर जाती है, क्योंकि शिक्षा को प्रसार का और समाज को जागरूक करने का, स्वस्थ बनाने का काम इन्हीं के हाथ में था।
हम्म।
अब इनको राजनीतिक दल महत्व नहीं दे रहे हैं। BJP थोड़ा इस बार झटका खाएगी। BJP को ब्राह्मण सबक सिखाने के मूड में है, लेकिन वो 10-20 परसेंट, 25-30 परसेंट हो सकता है। 60-70 फीसदी, 80 फीसदी अभी भी ये ब्राह्मण उन्हीं के साथ है, चाहे जितना अपमान मिले, जो झूठ का सहारा लेकर चलने वाले हैं वो भी झंडा उठाए रहेंगे। कुल मिलाकर उसकी निष्ठा को कोई दल खुल के मानता नहीं है। उसी पर आज साहित्य पेश करूंगा कि ब्राह्मण तमाम दलों के लिए गले कटाता रहा है, लेकिन उसको उचित सम्मान नहीं मिला है।
जी।
ये बात सही है कि नारायण दत्त तिवारी के बाद UTTAR PRADESH में कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री नहीं हुआ, और जब तक मुख्यमंत्री ब्राह्मण नहीं होगा तब तक आप मंत्री बना दीजिए, अफसर बना दीजिए, उससे उसका पेट भरने वाला नहीं है।
हम्म।
तो कुल मिलाकर ये है। तो मैं
पहली बार आचार्य प्रमोद कृष्णम के कलेजे में ठंडक आई।
<laughs> तो चार लाइनें सुनाऊंगा मैं आपको कि उसकी निष्ठा को कभी महत्व क्यों नहीं मिला, या राजनीतिक दल वोट ले लेते हैं फिर उन्हें सम्मान नहीं दे पाते।
हाँ वीरेंद्र जी कंप्लीट करें। हम्म।
ब्राह्मण के लिए मैं चार लाइन पढ़ता हूं कि मैं सांसें तक लुटा सकता हूं उसके एक इशारे पर, मगर वो मेरे हर वादे को सरकारी समझता है, और मैं एक एक लफ्ज की पहचान बन जाता हूं महफिल में, वो पागल मगर मेरे इस फन को मक्कारी समझता है।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।